हम वही काड़ते हैं जो हम बोते हैं और इसलिए सही चीजे बोना जरूरी है ये कहना था हरित क्रांती के जनक MS स्वामी नाथन का लेकिन इस क्रांती की कहानी क्या है बताएंगे आपको इस वीडियो में नमस्कार में महिमा शर्मा स्वागत है आपका आज की खबर में ये बा पेट भरने के लिए भीक मांग रहा था तो कोई खामोशी से सड़क किनारे बैठ अपनी मौत का इंदजार कर रहा था इस घटना में करीब 30 लाक लोग भुकमरी से मारे गये ये कोई प्राकरतिक आपदा नहीं थी बलकी मानव निर्मित थी दरसल देश में अनाज को दूस लाक लोगों की मौत हुई थी वही ज्यादातर लोग कहते हैं कि करीब 30 लाक लोगों की जाने गई थी इस घटना के वक्त स्वामी नाथन 19 साल के थे और इस घटना ने अंदर तक जग जोर कर रख दिया और इस वज़ा से उन्होंने तय किया कि देश में खाने की कमी नहीं होनी चाहिए फिर क्या था उन्होंने क्रिशी की पढ़ाई शुरू कर दी 1947 में वह आनिवान शिकी और पादप्रजनन की पढ़ाई करने के लिए दिल्ली में भारती क्रिशियानुसंधान संस्थान आ गये उन्होंने 1949 में साइकोट जेनेटिक्स में पोस्ट में युनेस्को फेलोशप के रूप में उन्हें एक बड़ा मौका मिला स्वामिनाथन ने पुलिस सेवा को छोड़कर निदलैंड जाना सही समधा और उन्हों में भारत आ गये और यहीं क्रिशी के लिए काम करना शुरू कर दिया जिससे आखिरकार एक राश्ट जो 1960 के द से उत्री हुई साथ ही उन्होंने भूमी बटवारा सिचाई भूमी उत्पादन सुधार खाद सुरक्षा कर्ज वित्रन परदाली किसान आत्मात्या रोकने में सराहनी काम किया देश को अकाल से उबारने और किसानों को मजबूत बनाने वाली नीती बनाने में उन्होंने एहम योगदान निभाया था उनके अधक्षता में आयोग भी बनाया गया था जिससे किसानों की जिंदगी को सुधारने के लिए कई एहम से फारिशे की थी स्वामिनाथन को उनके काम के लिए कई राश्ट्री और अंतराश्टी पुरसकारों से समानित किया जा जुका है जिसमें पदमश्री, पदमभूशन, पदमवभूशन, मैकसस पुरसकार और विश्वखाद पुरसकार शामिल है बतादे कि पिछले साल 28 सतंबर को मस्वामिनाथन का चिन्नई में निधन हो गया था वही अब उन्हें देश के सरवोत चनागरिक सम्मान भारत रत्न से मर्न